हेलो फ्रेंज वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल किट्टी की रसोही फ्रेंज आज मैं बहुत ही पॉपुलर राजमा बनाने जा रहे हूं राजमा फ्रेंज हम सब की फेवरेट डिश है और राजमा जो है यह चावल के साथ में बहुत ही अच्छे लगते हैं तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब कीज़े मेरे यूट्यूब चैनल कित्टी की-नुसोई को और बैल नाइकन दबाईए मेरी लेटस्ट गूषण विडियो सबसे पहले देखने के लिए इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने राजमा लिये हैं राजमा को मैं सबसे पहले 2-3 पानी अच्छे से धोलूँगी और इसे मैं पूरी रात के लिए पानी में भिगो दूँगी आप चाहें तो कम से कम friends इसे चार से पांच घंटे के लिए भी पानी में बिगो सकते हो Friends मैंने राजमा को पूरी राद के लिए बिगो दिया था अब मैं राजमा को pressure cooker में डाल दूँगी और साथ ही में मैं इसमें एक चमच नमक एक करूँगी और अब हम इसे boil करने के लिए रख देंगे friends हम राजमा में 2-3 सीटी लगने तक gas को बन कर देंगे तब तक जो है हमारे राजमा अच्छे से boil हो जाएंगे जब तक राजमा boil हो रहे हैं तब तक हम मसारा त्यार कर लेंगे जिसके लिए हमने सब सबजों को अच्छे से धोके प्यास को हमने रफली चौप कर लिया है टमाटर को भी हमने रफली चौप कर लिया है हरी मिर्च ले लिया है हमने लसन को छील के तियार कर लिया है और अद्रक को भी हमने रफली चौप कर लिया है फ्रेंस हम इन सब को पीस के इनकी प्यूरी त्यार कर लेंगे देखिए फ्रेंस राजमा बॉयल हो चुके हैं इसके इलावा हमने प्यास को जो है ग्राइंड कर लिया है टमाटर की भी हमने प्यूरी बना लिया है इसके लावा हमने अध्रक लसन और हरी मिर्च का भी पेस्ट त्यार कर लिया है इसके इसके इलावा फ्रेंड्स हमें मेथी दाना, कड़ी पत्ता, नमक, लाल मिश्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, तेज पत्ता, दाल चीनी और बड़ी इलाईची चाहिए, और इसके इलावा हमें काली मिश्च पाउडर, गरम मसाला और हींग चाहिए, अब ह हम इसमें तेज पत्ता दाल चीनी बड़ी इलाइची और मेथी दाना डालेंगे और इसको हम 10 से 15 सेकेंड तक भून लेंगे हम इसमें अब कड़ी पत्ता एड़ करेंगे और साथ ही में इसमें हम हींग एड़ करेंगे अब हम इसमें ग्राइंड किये हुए प्यास एड़ कर देंगे और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे फ्रेंड्स हम हलका गोल्डन ब्राउन होने तक प्यास को अच्छे से भून लेंगे अब हम इसमें अद्रक लसन और हरी मिर्च का पेस्ट आड़ करेंगे और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे हम इसे भी 2-3 मिनट तक भून लेंगे अब हम इसमें मसाले आड़ करेंगे, हम इसमें हल्दी पाउडर, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और काली मिर्च का पाउडर आड़ करेंगे हम इन मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और इन मसालों को भी हम भून लेंगे Friends, आप ध्यान रखेगा जब हमने राजमा को वाईल किया था, तब भी हमने इसमें नमक एट किया था, स्पाइसिस भी आप अपने हिसाब से कम जबा कर सकते हो, मैं तमाटर की प्योरी को एट कर देंगे और इसे भी मिला लेंगे अब हम इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे, हम इसे तब तक भूनेंगे जब मसाले तेल चोड़ दिया है bạn अब अच्छे से भून भी चुका है अब हम इसमें boil के हूए राजमा को डाल देंगे और इससे हम मिला लेंगे फ्रेंड्स राजमा में आपको कितनी ग्रेविट चाहिए वो आप अपने हिसाब से एजस्ट कर सकते हो मैंने राजमा बॉइल करने में जो पानी यूज किया था मैंने वो सारा पानी जो है राजमा के अंदर डाल दिया है देखे फ्रेंस राजमा में जो है बॉयल आ चुका है अब हम मीडियम फ्लेम पे करके राजमा को ढख देंगे और इसे हम 15-20 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे बीस मिनट हो चुके हैं फ्रेंस अब हम राजमा को चेक कर लेंगे प्रेंट्स राजमा जो है इस सब की फेवरेट डिश होती है और राजमा जो है चावल के साथ में बहुत ही अच्छे रखते हैं आप भी इससे अपने घर पे जरू ट्राई कीजिए और अपने रिव्यूज भी मेरे साथ में जरू शेयर कीजिए और कुछ भी पूछना चाहत अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले मेरा योट्यूब चैनल कितीगी रसोई थेंक्यू फ्रेंड्स